हाय फ्रेंड्स, आज हम String Class की एक इंपॉर्टेंट मेथड डिस्कस करने वाले हैं, that is valueOf। ये valueOf method क्या करती है, किसी भी डाटा टाइप को String में कन्वर्ट कर सकती है। तो इसके लिए हमें एक केस लेना पड़ेगा। Let us assume हमारे पास एक इंटीजर है ए और इसकी वैल्यू मान लेते हैं इस तरह से है, ठीक। अब अगर मुझे काउंट करना है कि इस इंटीजर में कितने डिजिट्स हैं, तो यहाँ पर तो मुझे दिख रहा है सिक्स, बट मुझे प्रोग्रामिंग से फाइंड आउट करना हो, इसका मतलब ये हुआ कि इसकी लेंथ निकालनी है हमें। तो क्या इस इंटीजर के ऊपर लेंथ मेथड को कॉल कर सकता हूँ, लाइक इंटीजर ए डॉट, देखिए कंटेक्चुअल हेल्प में कुछ भी नहीं आ रहा है क्योंकि ये तो एक डाटा टाइप है, ये एक प्रिमिटिव डाटा टाइप है, इसके ऊपर कोई भी मेथड कॉल नहीं कर सकते हो। String हमारी नॉन प्रिमिटिव डाटा टाइप है और String के पास बहुत सारी मेथड है, उनमें से हम 18 मेथड देख चुके हैं। ओके, तो पहले आपको इस इंटीजर डाटा टाइप को String में कन्वर्ट करना होगा, फिर उस String के ऊपर आप मेथड को कॉल कर सकते हो। ओके, तो इसका प्रोसीजर किस तरह से रहेगा, आपको String लिखना पड़ेगा, डॉट करके इसकी valueOf method को कॉल करेंगे। अब देखिए जैसे ही मैं valueOf लिखता हूं तो यहाँ पे नंबर ऑफ ऑप्शंस आ जाते हैं। ये valueOf method जो होती है ना, ये एक ओवरलोडेड मेथड है। मैंने आपको बताया था ओवरलोडेड मेथड क्या होती है, जिसका नेम सेम होता है और अंदर जो हम पैरामीटर पास करते हैं वो डिफरेंट होते हैं। अब आप देखिए यहाँ पे वैल्यू आप में कभी बुलियन पास कर रहे हैं, कभी कैरेक्टर, कभी डबल, कभी फ्लोट, कभी इंटीजर, लॉन्ग। ओके, तो ये इन सभी डाटा टाइप्स को String में कन्वर्ट कर सकती है। और यहाँ पे देखिए इस साइड में क्या लिखा हुआ है, ये क्या रिटर्न करने वाली है, String रिटर्न करेंगी। Got it? तो अभी इसको मैं प्रूव करके दिखाता हूँ। String के ऊपर कॉल कर रहा हूं मैं valueOf। अब मैंने ये valueOf लिख लिया, ठीक। अब इसमें पास कर रहा हूं मैं इंटीजर। तो इस valueOf के अंदर आप इंटीजर पास कर सकते हो, कैरेक्टर पास कर सकते हो, डबल, फ्लोट, लॉन्ग, कुछ भी पास कर सकते हो, वो सभी को String में कन्वर्ट कर देगा। तो ये इंटीजर ए था, इसकी वैल्यू ये थी, बट हम इसके ऊपर लेंथ मेथड को कॉल नहीं कर सकते क्योंकि लेंथ मेथड हमेशा String Class के ऊपर ही कॉल होती है। तो पहले इसको String में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हमने ये प्रोसीजर यूज किया, String Class की valueOf method को यूज किया, इसमें इंटीजर को पास किया। अब इस स्टेटमेंट ने क्या किया, इस स्टेटमेंट ने इस ए को कन्वर्ट कर दिया String में। तो ये जो स्टेटमेंट है ये क्या रिटर्न करेगा, String। इसको कैच करना पड़ेगा ना किसी में, तो यहाँ पे इसको String में कैप्चर कर लेंगे।
यहाँ पर मैंने इसको एस टी आर सिक्स नाम की स्ट्रिंग के अंदर कैप्चर कर लिया, ये valueOf method जो भी रिटर्न कर रही है। ओके, अब इसको प्रिंट करवाता हूं मैं, एस टी आर सिक्स। अब मुझे प्रिंट क्या करवाना चाहिए, इसकी लेंथ। तो अब इस एस टी आर सिक्स के ऊपर लेंथ को कॉल कर सकता हूं मैं, क्योंकि स्ट्रिंग के ऊपर तो मेरे पास मेथड्स हैं। ये प्रिंट क्या करना चाहिए, ये प्रिंट करना चाहिए सिक्स। लेट्स सी, इसको रन कर रहा हूं मैं, तो यहाँ पे देखिए आप इसने क्या प्रिंट करा, सिक्स। तो इस प्रकार से आप किसी भी इंटीजर नंबर की लेंथ निकाल सकते हो कि उसमें कितने डिजिट हैं। चलिए इसमें वेरिएशन करते हैं। इस बार लेंथ कर दी मैंने फोर, तो इस बार फोर प्रिंट होना चाहिए। ये देखिए कितना प्रिंट हो रहा है, फोर। Got it. तो अभी हमने क्या करा, इंटीजर को कन्वर्ट करा स्ट्रिंग में, फिर उस स्ट्रिंग की हमने लेंथ निकाल ली। अब एक काम करते हैं, हम डबल लेते हैं एक, D O U B L E, double type का डाटा टाइप लिया, इसको डी वन नाम दिया और यहाँ पे लिखा मैंने twelve point two four five six. ठीक है, इस तरह से मैंने डबल को डिक्लेयर किया और फिर इन्हीं दो स्टेटमेंट को यूज कर लूं क्या, चलिए फिर से लिख देता हूं मैं। हम लिखेंगे string dot valueOf method को कॉल करेंगे। इस बार valueOf में पास क्या करवाने वाले हैं, डबल, तो डी वन पास करवाया, इसको यहाँ पे एंड कर दिया। अब ये पूरा स्टेटमेंट क्या रिटर्न करने वाला है, स्ट्रिंग, तो उसको एक स्ट्रिंग में कैप्चर करना पड़ेगा, स्ट्रिंग सेवन। ये एस टी आर सेवन क्या है, एक वेरिएबल का नेम है जो हमने यूज किया है। तो हम क्या करने वाले हैं, इसके अंदर कैप्चर कर लेंगे। अब इसकी लेंथ निकालना है मुझे, तो यहाँ पर वही प्रिंट करवा लेता हूँ मैं लेंथ को, S T R seven dot length. तो यहाँ पर S T R seven dot length जैसे लिखूंगा। अब बताइए आप लेंथ कितनी प्रिंट होना चाहिए इसकी, आप गेस कीजिए, मैं रन करता हूँ। यहाँ पे देखिए सेवन प्रिंट हो रही है, काउंट करें वन टू, और ये डॉट को भी ले रहा है three four five six seven. अगर आप डायरेक्टली डबल पे कॉल करते तो, आप डायरेक्टली डबल पे कॉल करते हैं, मतलब डी वन डॉट करके कोई मेथड देखते तो कोई भी मेथड नहीं आ रही है कंटेक्चुअल हेल्प में, क्योंकि ये तो हमारा डाटा टाइप है ना, इस डाटा टाइप पे हमारे पास मेथड थोड़ी ना है। हमारे पास इस non primitive data type string class के ऊपर ही मेथड्स होती है। तो हमें अगर इंटीजर को, डबल को, लॉन्ग को अगर स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना हो तो हम इस तरह से valueOf method का यूज कर सकते हैं। I hope कि आपको ये मेथड समझ आ गई होंगी। आगे जाके हम नंबर ऑफ प्रोग्राम्स देखने वाले हैं, वहां पर इन सभी मेथड को मैं यूज करके दिखाऊंगा आपको, तो और ज्यादा क्लैरिटी आएगी। अभी सिर्फ एक एक एग्जाम्पल लेके बेसिक्स बता रहा हूं मैं आपको। ओके, तो ट्वेंटी नंबर की हम मेथड लेते हैं, ये है हमारी trim.
ठीक है, तो trim method का यूज क्या अभी आपको समझ आने वाला है। एक स्ट्रिंग ले रहा हूं मैं एस टी आर एट और इसका डाटा टाइप डिक्लेयर करना पड़ेगा मुझे स्ट्रिंग, और यहाँ पर इस स्ट्रिंग को लिख रहा हूं मैं Tech Boss PJ, और यहाँ पे नंबर ऑफ स्पेस दे दी। अब ये तो एक्स्ट्रा स्पेसेस है, ये तो वेस्टेज है ना। ओके, तो मुझे क्या करना है, इसको trim करना है, और फिर इसके पहले भी स्पेस दे दी। अब देखो trim method क्या जादू करने वाली है। मैं पहले प्रिंट करवाऊंगा इसको S T R eight dot trim, नाम से स्पष्ट क्या करने वाली है, trim कर देंगे उसे। जस्ट आपको इस मेथड को कॉल करना है, कोई भी आर्ग्यूमेंट पास नहीं करना है इसमें। अब रन करते हैं। अब आप देखिए जो एक्स्ट्रा स्पेसेस है वो रिमूव हो जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए Tech Boss PJ प्रिंट हो रहा है, इसके पहले जो स्पेस थी और बाद में जो स्पेस थी वो रिमूव हो चुकी है। अभी भी आपको क्लैरिटी नहीं है तो यहाँ पे एक काम करते हैं, हम लिखते हैं वन और फिर यहाँ पे करते हैं हम टू। ओके, अब देखते हैं ये trim method क्या करती है। आपको समझ आया ना कि अगर पहले स्पेसेस हो, आखिरी में स्पेसेस हो तो उनको तो हटा दिया, लेकिन बीच में स्पेस होती है तो हटा पाएंगी क्या ये? लेट्स सी। तो यहाँ पे देखिए अगर बीच में स्पेसेस है तो उनको नहीं हटा पाएंगी। ओके, ये trim method क्या करती है, प्रीफिक्स और सफिक्स की स्पेसेस को हटाती है। अब इन स्पेसेस को हटाना हो तो क्या करेंगे, इन स्पेसेस को हटाना हो तो मैंने आपको एक मेथड बताई थी यहाँ पे, कौन सी मेथड थी वो, रिप्लेस ऑल, जिसमें हम रेगुलर एक्सप्रेशंस पास करते थे, याद आया? यहाँ पर ये वाली मेथड। तो मैं इसी स्टेटमेंट को कॉपी करके दिखाऊं एक बार और, ये वाला यूज करना पड़ेगा हमें। ओके, ये एक्सप्लेन कर चुका हूं मैं आपको, रिप्लेस ऑल मेथड क्या करती है। तो यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट कर दिया, इसको एस टी आर एट बोल देता हूं मैं, और यहाँ पर जितनी भी एक्स्ट्रा स्पेसेस है उनको सिर्फ सिंगल स्पेस से रिप्लेस कर देंगी। अगर आपको सिंगल स्पेस से रिप्लेस करवाना है तो इस तरह से, और ब्लैंक से करवाना है तो इस प्रकार से, वो एक्स्ट्रा स्पेस भी हटा दो, सिंगल स्पेस भी हटा दो। अब रन करें, रन करते हैं तो देखें क्या आता है। यहाँ पे देखो जो डिजायर्ड आउटपुट था वो मिल गया, इनके बीच की सारी स्पेस हट गई। बट अगर यहाँ आप एक स्पेस क्रिएट करते तो इन सभी स्पेस को हटा के एक सिंगल स्पेस तो रह जाती। इसको भी रन करके देखें तो यहाँ पर आपकी रिप्लेस ऑल मेथड का भी रिवीजन हो गया। देखिए सिंगल स्पेस बची हुई है। ओके, ये मेथड मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका था, तो मैं इसको यहाँ से भी डिलीट कर देता हूँ क्योंकि आपको सिर्फ trim method समझना है इसमें। ओके, तो यहाँ पर ये valueOf method and trim method दोनों समझा दी मैंने आपको। अब एक लास्ट इंपॉर्टेंट मेथड है जो हम ज्यादातर यूज करते हैं, split.
It's an another important method, but इस split method को समझने के लिए आपको एरे समझना होगा। ओके, क्योंकि ये split method क्या करती है कि एक जो सेंटेंस होता है उसके अंदर अलग-अलग जो वर्ड्स होते हैं उसको ये एरे के अंदर फिट कर देती है। तो आपको एरे समझ में आना चाहिए। तो ये split method में आपको जब एरे पढ़ाऊंगा तो और अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, बट फिलहाल मैं इसका सिंटेक्स एक्सप्लेन कर देता हूं और इसका इनपुट और आउटपुट कंडीशन आपको यहाँ पर फिलहाल बता देता हूं। तो एरे कैसे डिक्लेयर करते हैं हम? कोई भी एरे डिक्लेयर करना हो, जैसे इंटीजर टाइप का एरे, तो एरे एक्चुअली होता है क्या है? एरे होता है collection of similar type of elements. तो इसके लिए मैं एक सेपरेट लेक्चर बनाऊंगा, अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा उसमें। अभी फिलहाल आप शॉर्टकट में इतना समझ लीजिए, ये स्क्वायर ब्रैकेट से एरे को डिक्लेयर करते हैं हम। ये एक इंटीजर एरे है, तो इसको वेरिएबल का नाम देना पड़ेगा, ए आर आर नाम दे दिया। और इस एरे के अंदर वैल्यूज का रख रहे हैं हम, इंटीजर टाइप की वैल्यू रख रहे हैं, like this one two three. Okay, अभी ये सिंटेक्स कैसा होता है, कैसे डिक्लेयर करते हैं, इन सबको आप भूल जाइए। ओके, इससे कंफ्यूज ना होए। अब अगर आप एक स्ट्रिंग एरे बनाना चाहते हैं तो आपको लिखना पड़ेगा इस तरह से स्ट्रिंग, फिर यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट से एरे, और फिर यहाँ पे नाम दे दो आप A R R two. Array two कौन सा है आपका? स्ट्रिंग एरे है। फिर यहाँ पर करली ब्रेसेस के अंदर आप वो स्ट्रिंग को किसमें लिखते हो? डबल कोट के अंदर। तो यहाँ लिख दो आप हाई, फिर यहाँ पे लिख दो आप बाय, ठीक है, फिर कॉमा से सेपरेट करके आप लिख सकते हो यहाँ पे हेलो। तो ये एक स्ट्रिंग अरे बन गया। तो इस तरह से आप कैरेक्टर अरे भी बना सकते हो। तो एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया मैंने आपको एरे का। Array is the collection of similar type of element. यहाँ पर सारे इंटीजर हैं, यहाँ पर सारे स्ट्रिंग है, ऐसे आप कैरेक्टर अरे भी बना सकते हो। ओके, अब मैं आपको split method समझाने वाला हूँ। तो split method समझने के लिए मुझे एक स्ट्रिंग डिक्लेयर करनी पड़ेगी। S T R I N G string S T R nine. Okay, इस स्ट्रिंग का नाम दे दिया एस टी आर नाइन। और इस स्ट्रिंग के अंदर मैं क्या करने वाला हूं, मैं लिख रहा हूं hi bye hello. Got it. अब यहां पर देखिए ये एक सिंगल स्ट्रिंग है, जिसके अंदर लिखा है मैंने hi bye hello. Got it. अब मैं एस टी आर नाइन के ऊपर split method को कॉल करूंगा। तो split method देखिए आप यहाँ पर, ये split method भी क्या लेती है, रेगुलर एक्सप्रेशन लेती है, ठीक है। और रेगुलर एक्सप्रेशंस मालूम है आपको, स्पेसेस हो गए आपके, है ना। तो यहाँ पर हम इसको सिलेक्ट करेंगे और ये रिटर्न क्या करेंगी, स्ट्रिंग अरे।
देखो यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट है स्ट्रिंग के बाद, तो किसी भी डाटा टाइप के बाद आप अगर इस तरह से ब्रैकेट यूज करते हो तो वो एरे कहलाता है। तो ये मेथड क्या रिटर्न करेंगी, स्ट्रिंग अरे। अभी समझाता हूं मैं एक एक चीज। और फिर यहाँ पे हमने ले लिया डबल कोट के अंदर एक स्पेस, ठीक है। अब इसको ध्यान से समझो। अभी आप इस पे फोकस करो, ये एक स्ट्रिंग है एस टी आर नाइन, इसमें क्या लिखा हुआ है, एक सिंगल स्ट्रिंग के अंदर hi bye hello, three words हैं, एक हाय है, एक बाय है, एक हेलो है। गॉट it. इसको भी उसी के सिमिलर कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। अब यहाँ पर देखिए, इसके ऊपर मैंने split method को कॉल किया, तो ये split method क्या करती है कि यहाँ पर आप जो भी रेगुलर एक्सप्रेशन दोगे उससे इस सेंटेंस को split कर देंगी, इस स्ट्रिंग को split कर देंगी। तो यहाँ पर इस स्ट्रिंग में ये सर्च करती है कि स्पेस कहाँ है, स्पेस यहाँ पर है, तो इन दोनों वर्ड को split कर देंगी। फिर स्पेस यहाँ पर है, इन दोनों वर्ड को split कर देंगी, और इन सभी वर्ड्स को split करने के बाद एक एरे में पुट कर देती है। तो ये वाली जो स्टेटमेंट है ये रिटर्न करने वाला है एक एरे। कैसा एरे, स्ट्रिंग अरे। तो इसको एक स्ट्रिंग एरे में कैप्चर करना पड़ेगा। मैंने बताया आपको स्ट्रिंग के बाद स्क्वायर ब्रैकेट लिख दो आप, ठीक है। इस वेरिएबल का नाम भी देना पड़ेगा आपको, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं वेरिएबल का नाम स्ट्रिंग एरे, ठीक है। तो split method का यूज समझ में आया आपको। split method क्या करती है, जो भी आप यहाँ पर दोगे उसके बेसिस पे आपकी जो स्ट्रिंग है उसको split करके उसके एक एक वर्ड को एक एरे में पुट कर देती है। और यहाँ पर ये सब स्ट्रिंग है इसलिए इसको स्ट्रिंग एरे में पुट कर देंगी वो। गॉट it. अब यहाँ पर देखिए आप, अब मुझे चेक करना है क्या वाकई ये एरे बन गया है, तो इस एरे को प्रिंट करवाना पड़ेगा। इस एरे को प्रिंट करवाने के लिए क्या करना पड़ेगा, वही स्टेटमेंट लिखेंगे हम और एरे का नाम देना पड़ेगा S T R I N G string array, ठीक है। और जब भी एरे को प्रिंट करवाना होता है ना, तो इसके वेरिएबल नेम के आगे आपको टू String method को कॉल करना होता है। गॉट it. तो डॉट टू String method को भी कॉल करना पड़ेगा। तो ये जब मैं आपको एरे बताऊंगा ना उस समय सारी डिटेल में चीजें समझाऊंगा आपको। तो अभी फिलहाल आप split method पे फोकस कीजिए कि split method कर क्या रही है। इसको राइट क्लिक करके रन करके दिखाता हूं मैं एक बार आपको। तो यहाँ पर देखिए, ठीक है, यहाँ पर क्या करा इसने, इसका एड्रेस प्रिंट कर दिया। यहाँ पर क्या करा इसने, इसका एड्रेस प्रिंट कर दिया, क्योंकि हमने मेथड गलत यूज कर लिए। हमें एक्चुअली क्या यूज करना चाहिए, हमें यूज करना चाहिए एरेज करके एक क्लास होती है, एरेज डॉट, इसकी टू स्ट्रिंग को कॉल करना चाहिए और उसके अंदर इस स्ट्रिंग एरे को पास करना चाहिए, तब जाकर ये पूरा कंटेंट प्रिंट होगा। एक बार मैं सक्सेसफुली रन करता हूँ, फिर एक एक स्टेप आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पर ओके, अब देखिए ये हाय बाय हेलो कॉमा से सेपरेटेड है, मतलब ये एक एरे के अंदर आ गए, ठीक है। जब ये प्रिंट करता है तो इस तरह से एरे को प्रिंट करता है। तो यहाँ पर स्ट्रिंग क्या थी आपकी, एस टी आर नाइन। फिर हमने split method से क्या किया, उसको split किया और एक एरे के अंदर स्टोर कर लिया और फिर इस एरे की वैल्यू को प्रिंट करवा दिया। एरे की वैल्यू जब भी प्रिंट करवाना है तो एरेज क्लास को कॉल करेंगे, इसकी टू String method को कॉल करेंगे, उसके अंदर ये पैरामीटर पास करवा देंगे। तो अगर अब ये लाइन आपको समझ नहीं आ रही है तो इसे अभी भूल जाइए, ठीक है। इस स्टेटमेंट को जस्ट ऐसा ही याद कर लें, आपको फोकस करना है सिर्फ split पे, क्योंकि अभी हम यहाँ पर String Class की मेथड पढ़ रहे हैं। जब मैं एरे स्टार्ट करूंगा तब ये चीजें आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा मैं, गॉट it. तो आपको split का मतलब समझ आ गया होगा, ये split क्या करती है एक्चुअली में, ठीक है। तो आप जो भी स्ट्रिंग दोगे उसको split करके एक एक वर्ड को उठा के एरे में डालेंगी, फिर उस एरे को आप प्रिंट करवा सकते हैं, जैसा मैंने यहाँ पे करके दिखाया है। ओके, सो यहाँ पर String Class की जितनी भी इंपॉर्टेंट मेथड थी, 21 इंपॉर्टेंट मेथड थी, वो मैंने सब कवर करवा दिया आपको। और भी बहुत सारी मेथड होती है, बट इतनी ही हम यूज करेंगे प्रोग्रामिंग में। तो नेक्स्ट लेक्चर से मैं प्रोग्रामिंग स्टार्ट करवाने वाला हूँ। एटलीस्ट 10 प्रोग्राम्स तो करवाऊंगा मैं आपको स्ट्रिंग पे बेस्ड। ओके, उससे ज्यादा भी हो सकते हैं प्रोग्राम। तो अगर कुछ भी समझ नहीं आता है तो कमेंट जरूर करना, ठीक है। और इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जल्दी कर लें। Got it? Till then, bye bye.